हम लोग विमन एमपावर्मेंट की बात कर रहे हैं काफी बहस भी हुई इस शाम में कि कौन बहतर हैं लड़के बहतर हैं या लड़की बहतर हैं सो मैं ये सवाल जो है वो यहां बैठे तमाम दर्शकों से अपने फिल्म स्टार से पुछना जाओंगा तो मैं नीचे आके आपसे बात करना जाता हूँ दिपिका सीरिसली ये ये दोनों दिल के बहुत सचे हैं कभी ये जूट नहीं बोलेंगे चुपाएंगे नहीं रनवीर दिल से बताना आप ओवरॉल जेनरिक लड़के जादा नखरे करते हैं के लड़कियां लड़कियां करती हैं ओविसली किस प्रकार के नखरे करती हैं लड़कियां आप ध्यान से बोले क्योंकि आप जो भी नखरा बोलेंगे वो सब दिपिका के उपर जाएगा बस सज्टे धच्टे वक्ट और आपको तो सब पता है, आप इतनी लेडीज के साथ आपकी फ्रेंशिक होगा है दिविका, आप कितना सहमत हैं, कि लड़कियों के ज़्यादा नक्रे होते हैं, लड़कों के कम होते हैं मैं ऐसे सहमत नहीं हूँ, विल्कुल भी सहमत नहीं हूँ रणबीर, तुम इदर ही आजाओ मिरें को वेड़ना एक है, नोगी नहीं है दो? मतलब आप मानते हैं कि नहीं लडकियों के नक्रे नहीं होते है, लडकों के जयादा होते है होते है पर लडकों के जयादा होते है आपको क्या लगता है जैसे दिली में आज कल फॉर्मूला चल रहा है एवन और्ड का अगर ये रियल लाइफ में लागू हो जाए कि एवन और्ड वाले दिन एक दिन लड़कियां बोलेंगे एक दिन लड़के बोलेंगे तो क्या जो हमारे हिस्से में एवन आएगा जा ओड आएगा क्या हम मर्दों को बोलने का मौका मिलेगा जन्ता जवाब जाना चाहती है यहां फे जो एक्सपेरियंस कपल है उनको पूछना चाहिए पूरी इंडस्री में जितनी चलती है सबको बता है शेहनशा ओ बॉलिवूड है सर एक सगिंदी का पाइक पकड़ना सर घर में जाद किनकी चलती है जेनरिक आज़े ये पास आज़े सर आपकी आवाद इतनी भारी है ना पास भी गुलाते मुझे लगता है अंदर कर दीजी उनको तोड़ा धर लगता है सर क्या करें और नजीश का सकते हैं सर आपके पास जो बैटी होगी ना मैं तो बहुत जादा नजदीक आना जाता है सरी बूल जाता हो यार तो सर हलो तो मतलब क्या बताएं सर आप खुद एक्सपिरियंस है मतलब मेरे घर में तो आपके चलती है जी बिल्कुल मेरा पेमेंट बढ़ा दी आपने मार्किट में इतनी बात बोलके आईए हम कुछ और अपने मेहमानों से जानते हैं आपको क्या लगता है लडकियों के नखरे जादा होते हैं लडकों के जादा होते हैं एसी कैप्सिकम अगर हमारे गर में हों मों उसकी कभी सबजी बनाएं ना उसको देखते रहें उसको पाणी छीड़े शटके ताजा रखें उसको अच्छा मरको बार पता हैं ये ड्रेस्स कहां से बनवाती है इंदर जी कहीं से भी कैंची चला रहा है शिमला मिर्च या मिर्च हाँ शिमला मिर्च मदल तीखी लडकियों को अच्छा लगता है ऐसे कमेंट सुनना कि उनको स्वाइसी बोला जाये तिखा लगता है लडकों कुछ भी लडकों को लडकियां देख ले उनके लिए सब कुछ अच्छा है भगवान का परसाद समझ के इम ग्रहन करते हैं जो भी मिल जाए देखिए अब मुझे पसीना आ रहा है मैंने कभी डैप नहीं करवाया मैंने कोई आगे मेकप क्या देखना किसी ने तुना मतलब इतनी बड़ी बड़ी पहनती है बौट शो में कभी पसीना है तो घागरे में मूँ डालके न डैप कर लेती है तो यह बड़ा फाइदा होत है हमने के जरी गोटे का काम करवाया हूँ अपनी बौडी पे हमने क्या गलब किया हुआ है एनिवेस बहुत बहुत शुक्रिया आपके इतने प्यार के लिए कापेल भगवान के लिए उपर आजाओ प्लीज अरे आप गये अभी तक ने बिलकुल ने ओके तो थैंक यू सो कि यूमा जे बिलकुल बगवान के लिया लिए एग से सी बहुत प्लादी में लिए के लिए से फघाफ प्लादी के लिए आपके लिए से लिए मैंदाध तो उखते हैंस।